नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI CLASSES में। दोस्तों इंडियन पॉलिटी का आज ये लेक्चर थ्री है, जिसमें हम यहाँ पे चर्चा करेंगे भारतीय संविधान के भाग वन के बारे में। दोस्तों भारतीय संविधान को यहाँ पे 22 भागों में बांटा गया है। 22 भागों में हम यहाँ पे स्टडी करते हैं भारतीय संविधान की, और इन 22 भागों के अंतर्गत क्या आते हैं, अनुच्छेद आते हैं तीन सौ पचानवे अनुच्छेद। यानी जो संविधान है उसमें है 22 भाग, और 22 भागों को फिर से किसमें बांटा गया है, अनुच्छेदों में, यानी सेक्शन में बांटा गया है। सेक्शन को बांटा गया है सब सेक्शन में, क्लोज में। इस प्रकार से हम स्टडी करते हैं किसकी, भारतीय संविधान की। तो आज हम यहाँ पे आज की वीडियो में जो ये पॉलिटी की थर्ड क्लास है आज, इसमें हम भारतीय संविधान के भाग वन के बारे में डिटेल्स यहाँ पे स्टडी करेंगे। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों भारतीय संविधान का जो ये भाग वन है, इसमें टोटल आते हैं चार अनुच्छेद, anuched 1 से लेकर अनुच्छेद 4 तक। तो इन अनुच्छेदों को हम यहाँ पे डिटेल्स चर्चा करेंगे। तो जो भाग वन है वो क्या कहता है भारतीय संविधान का, भाग वन में संघ और उसका राज्य क्षेत्र है। यानी जो भारत का संघ है, जो भारतीय संघ है, और इस संघ में कौन-कौन से राज्य क्षेत्र हैं उनका विवरण किसमें मिलता है, भाग वन में मिलता है। उन राज्य क्षेत्रों की सीमाओं के बारे में, वो राज्य क्षेत्र कौन-कौन से हैं, उनके नाम, जो भी राज्य क्षेत्र, चाहे वो स्टेट हो चाहे वो केंद्र शासित प्रदेश हो, वो सभी, उन सभी का विवरण किसमें मिलता है, भाग वन में मिलता है। अब देखते हैं यहाँ पे भाग वन में कितने अनुच्छेद हैं, चार अनुच्छेद हैं। इनके बारे में एक यहाँ, एक बार यहाँ पे देख लेते हैं, उसके बाद इन सभी अनुच्छेदों को अलग-अलग से यहाँ पे डिटेल्स में चर्चा करेंगे। तो anuched 1 कहता है भारत अथवा इंडिया राज्यों का संघ है। भारत अथवा इंडिया क्या है, राज्यों का संघ है, यूनियन है। अनुच्छेद 2 क्या कहता है, संसद विधि द्वारा संघ में नए राज्यों का प्रवेश या उनकी स्थापना कर सकता है। अनुच्छेद 3 क्या कहता है, संसद भारत के किसी भी राज्य का नाम सीमा क्षेत्र में परिवर्तन कर सकती है। और अनुच्छेद 4 कहता है कि नए राज्यों का प्रवेश या गठन, यानी अनुच्छेद 2 व राज्यों की सीमा क्षेत्र व नाम में परिवर्तन, अर्थात अनुच्छेद 3 को संविधान के अनुच्छेद 368 के तहत संशोधन नहीं माना जाएगा। ये चार अनुच्छेद किसमें हैं, भाग 1 के अंतर्गत आते हैं। अब हम यहाँ पे एक एक करके यहाँ पे डिटेल्स यहाँ पे समझने का प्रयास करते हैं कि ये अनुच्छेद कहना क्या चाहते हैं। दोस्तों तो सबसे पहले भाग 1 में जो anuched 1 है इसके बारे में चर्चा करते हैं। आपको पेन कॉपी लेके बैठ जाना है और अच्छे से जो आपको यहाँ पे अच्छे समझने का प्रयास करना है। काफ़ी डिटेल्स में आपको बिल्कुल आसान लैंग्वेज में यहाँ पे समझाया जाएगा। और एक बात आपको नोट करनी है, भारतीय संविधान पढ़ने में बहुत ही इंटरेस्ट आता है यदि आप इसको समझने का प्रयास करते हैं, और बड़ी आसानी से भी ये याद होता है यदि आप कंटिन्यू इसको पढ़ते जाएं स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले anuched 1 में क्या लिखा गया है, anuched 1 के 1 में कहा गया है भारत अथवा इंडिया राज्यों का संघ है। इसका मतलब क्या है कि anuched 1 क्या कहता है, अनुच्छेद 1 क्या कहता है, एक तो ये भारत की, भारत का नाम बताता है, हमारा जो देश है उसका नाम बताता है। हमारे देश का नाम क्या है, भारत अथवा इंडिया। तो हमारे देश का नाम है anuched 1 में।
कई कई जो उस समय विशेषज्ञ थे, कई जो व्यक्ति थे उस समय जो संविधान सभा में थे, उन्होंने कईयों ने कहा कि भारत का नाम क्या होना चाहिए, भारत होना चाहिए, कईयों ने कहा कि इंडिया होना चाहिए। अब यहाँ पे इस चीज़ में बहुत बहस हुई तो संविधान सभा ने निर्णय लिया कि भारत और इंडिया ये अलग अलग नहीं है, भारत अथवा इंडिया क्या है, एक ही है। तो यहाँ पे नाम का पता चलता है अनुच्छेद वन में, जो हमारे संघ है इसका नाम क्या है, भारत अथवा इंडिया। आइए क्या कहता है ये, भारत अथवा इंडिया राज्यों का संघ है, यानी ये क्या है, राज्यों का संघ। संघ का मतलब यूनियन, मतलब जो हमारा देश है, हमारा जो भारत है अथवा इंडिया है, ये किससे मिलकर बना है, ये राज्य क्षेत्रों से मिलकर बना हुआ है। अब देखो यहाँ पे जो संघ आ रखा है, इसका, इसके दो मतलब होते हैं। संघ एक होता है फेडरेशन और एक होता है यूनियन। हिंदी में दोनों को, फेडरेशन को भी संघ कहते हैं और हिंदी में यूनियन को भी संघ ही कहते हैं, लेकिन दोनों में बहुत बड़ा यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलता है। फेडरेशन जैसे कि अमेरिका है, अमेरिका क्या है, राज्यों का एक फेडरेशन है, हिंदी में उसको भी संघ कहेंगे लेकिन अंग्रेजी में उसको कहेंगे फेडरेशन। अमेरिका जो मिला हुआ है राज्यों के फेडरेशन से मिलकर ये बना हुआ है जो, तो इसमें जो राज्य मिले हैं अमेरिका में वो एक समझौते के तहत उसमें जुड़े हुए हैं। उनके दौरान एक क्या हो रखा है, उनके बीच, अमेरिका के बीच और उन राज्यों के बीच एक समझौता करार हो रखा है, और अगर वो समझौता किसी कारणवश टूट जाता है तो वो राज्य बड़ी आसानी से अमेरिका से अलग हो सकते हैं। लेकिन भारत की दृष्टि से अगर हम देखें, भारत क्या है, एक संघ है। किस प्रकार का संघ, यूनियन, यानी भारत और इसके जो राज्य क्षेत्र हैं, चाहे वो स्टेट हो चाहे वो केंद्र शासित प्रदेश हों, ये कभी भारत से अलग नहीं हो सकते हैं। अभी वर्तमान में भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो ये राज्य और केंद्र शासित प्रदेश भारत से कभी भी अलग नहीं हो सकते हैं। भारत क्या है, एक राज्यों का यूनियन यानी संघ है, इनके बीच कोई भी समझौता नहीं हो रखा है, ये अभिन्न हिस्सा है ये सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश भारत के संघ के, तो इसलिए ये कभी अलग नहीं हो सकते हैं। जैसे अगर हम एक ग्लास वाटर ले लें और उसमें नमक मिला दें तो उसके बाद वो कभी उससे अलग नहीं हो सकता है। तो ठीक इसी प्रकार भारत में ये सभी राज्य सम्मिलित हो रखे हैं। ये सभी राज्य क्षेत्र भारत का एक अभिन्न हिस्सा है और भारत और ये राज्य क्षेत्र कभी एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते हैं। उसके बाद दूसरा क्या कहता है, अनुच्छेद वन का दूसरा कहता है, देखो हमें हमें ये पता चल गया है कि भारत अथवा इंडिया क्या है, राज्यों का एक यूनियन यानी संघ है, लेकिन कौन-कौन से राज्य हैं इसमें सम्मिलित, कौन-कौन से राज्य क्षेत्र इसमें सम्मिलित है, इसका पता कैसे चलता है, तो वो पता चलता है राज्यों को पहली अनुसूची में रखा गया है। कल आपको यहाँ पे टोटल जो पिछली वीडियो थी लेक्चर टू था, उसमें बारह की बारह अनुसूचियों के बारे में आपको डिटेल्स में बताया था। और अनुसूची वन क्या कहती है, अनुसूची वन कहती है भारतीय संघ में जो भी राज्य हैं, जो भी केंद्र शासित प्रदेश हैं, उनके नामों का उल्लेख कहाँ है, अनुसूची वन में है। तो अनुसूची वन में जितने भी राज्य और जितने भी केंद्र शासित प्रदेश हैं वो क्या है, भारतीय संघ के क्या हैं, राज्य क्षेत्र हैं। तो कुल मिला के भारतीय संघ में कौन-कौन से राज्य क्षेत्र सम्मिलित हैं उसका पता, उनका नाम हमें कैसे पता चलता है, अनुसूची 1 में उनको रखा गया है। और अनुच्छेद 1 का 3 क्या कहता है कि जो भारत के राज्य क्षेत्र हैं उनको 3 भागों में बांटा गया है। जब भी हम यहाँ पे भारतीय संघ के राज्य क्षेत्र की बात करते हैं तो हम यहाँ पे सिर्फ उस वाले राज्य की बात नहीं करते जो हमारे देश में क्या है 28 राज्य हैं, उनकी बात नहीं करते हम। राज्य क्षेत्र में आते हैं, स्टेट हो गया राज्य, चाहे वो आपके यूटी हो गया केंद्र शासित प्रदेश, चाहे वो अर्जित क्षेत्र, ये सभी किस में आते हैं, राज्य क्षेत्र में आते हैं। तो कुल मिलाकर जो भारत का राज्य क्षेत्र है उसको 3 भागों में बांटा गया है, स्टेट, यूटी यानी केंद्र शासित प्रदेश और अर्जित क्षेत्र। अर्जित क्षेत्र का मतलब होता है कि भारत यदि किसी विदेशी राज्य या किसी अन्य राज्य जो भारतीय संघ में अभी शामिल नहीं है उस राज्य को यदि अर्जित करता है, विजित करता है, कल के दिन यदि भारत पाकिस्तान को जीत लेता है और अपने यूनियन में शामिल कर लेता है तो वो किस में रखा जाएगा, अर्जित क्षेत्र में रखा जाएगा। या कोई भी अन्य ऐसा विदेशी क्षेत्र जिसको भारत क्या कर देता है, भारत अगर विजित कर लेता है तो उसको कहाँ रख-, रखा जाएगा, अर्जित क्षेत्र में रखा जाएगा। तो भारत का जो राज्य क्षेत्र है उसको हम 3 भागों में बांटते हैं, स्टेट, यूटी और अर्जित क्षेत्र। तो उम्मीद करते हैं आपको अनुच्छेद 1 बिल्कुल यहाँ पे क्लियरली समझ में आ गया होगा। अब देखो अनुच्छेद 2 की ओर बढ़ते हैं, काफ़ी डिटेल से समझते हैं यहाँ पे अनुच्छेद 2 को, और काफ़ी इंटरेस्टिंग ये पॉइंट है यहाँ पे अनुच्छेद 2 में है जो संसद विधि द्वारा संघ में नए राज्यों का प्रवेश या उनकी स्थापना कर सकती है। अनुच्छेद 2 संसद को ये शक्ति देता है कि वो नए राज्यों का प्रवेश कर सकता है और उनकी स्थापना कर सकता है। लेकिन कौन से नए राज्यों की? क्या वो नए राज्य जो भारतीय संघ में पहले से ही शामिल हैं या वो नए राज्य जो भारतीय संघ में शामिल नहीं है? तो अनुच्छेद 2 कहता है कि भारतीय यानी संसद को ये शक्ति प्रदान करता है कि वो भारतीय संघ में किन नए राज्यों को सम्मिलित कर सकता है जो अभी भारतीय यूनियन में शामिल नहीं हैं। यानी साफ-साफ मतलब है कि विदेशी राज्यों को यदि शामिल करना है भारतीय संघ में तो उसकी शक्ति कौन देता है, अनुच्छेद 2 देता है। उसका विवरण हमें कहाँ मिलता है, अनुच्छेद 2 में मिलता है। यहाँ मैप के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। यह है भारत का मैप। इसके अंतर्गत जितने भी राज्य आ रहे हैं, जितने भी केंद्र शासित प्रदेश आ रहे हैं, वो भारत, वो भारतीय राज्य क्षेत्र के अंतर्गत आ रहे हैं। लेकिन भारतीय राज्य क्षेत्र के अलावा जो अगर हम जैसे पाकिस्तान हो गया या चाइना का कुछ यहाँ पे क्षेत्र हो गया या कोई अलग जो अभी भारतीय संघ में सम्मिलित नहीं है, उन राज्य क्षेत्रों को यदि भारत में सम्मिलित करना है या किसी विदेशी राज्य को भारत में सम्मिलित करना है तो उसकी शक्ति कौन देता है, अनुच्छेद 2 देता है संसद को। यानी उसका विवरण हमें कहाँ मिलता है, अनुच्छेद 2 में मिलता है। यानी कि अगर हम पाकिस्तान को यहाँ पे सम्मिलित करते हैं भारत में तो उसकी शक्ति हमें कौन देता है, अनुच्छेद 2 देता है। अनुच्छेद 2 में इसका विवरण हमें मिलता है। यानी भारत के अंतर्गत जो राज्य हैं उनका इससे कोई संबंध नहीं है। यानी जो विदेशी राज्य है यदि संसद उनको क्या करता है, उनको भारत में सम्मिलित करता है तो इसका विवरण हमें कहाँ मिलता है, अनुच्छेद 2 में मिलता है।
इसका एक बहुत ही अच्छा उदाहरण मिलता है सिक्किम का। सिक्किम का इतिहास जान लेते हैं पहले। देखो, जब भारत में अंग्रेज़ों का शासन था तो उस समय सिक्किम भी किसके अधीन था? अंग्रेज़ों के अधीन था। जब अंग्रेज़ यहाँ से चले जाते हैं तो उसके बाद भारत हो जाता है स्वतंत्र और बहुत सारी देसी रियासतें भारत में विलय करने लग जाती है। लेकिन सिक्किम ने यहाँ पे भारत भारत में विलय नहीं किया। सिक्किम में था चोग्याल वंश का शासन और चोग्याल वंश के राजा ने कहा कि हम यहाँ पे स्वतंत्र रहेंगे, हम किसी भी देश में विलय नहीं करेंगे। लेकिन भारत के साथ सिक्किम की एक संधि हुई जिसके तहत सिक्किम के जो विदेशी मामले होंगे या रक्षा मामले होंगे और संचार मा-, मामले होंगे उनको कौन देखेगा? उनको भारत देखेगा। और साथ ही साथ भारत का एक पॉलिटिकल एजेंट कहाँ रखा जाएगा? सिक्किम में रखा जाएगा। वो सिक्किम की जानकारी भारत को देता रहेगा। तो ये सारी ये, ये संधि हुई भारत और सिक्किम के मध्य। लेकिन 1973 आते आते क्या हुआ, वहाँ का जो राजतंत्र था, वहाँ पे राजा का शासन था, तो इस राजा के शासन के खिलाफ वहाँ की जनता ने, वहाँ की जो पार्टियाँ थी, विशेषकर कांग्रेस सिक्किम पार्टी थी, उन्होंने वहाँ पे प्रोटेस्ट करना शुरू किया राजतंत्र के खिलाफ। उनका मत था कि यहाँ पे भी लोकतंत्र स्थापित किया जाए, हम भारत में विलय करना चाहते हैं, लेकिन वहाँ का राजा मानने को तैयार नहीं था, तो इसलिए वहाँ पे प्रोटेस्ट शुरू हुआ। और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद भारत को भी सिक्किम में, अ, मतलब भारत को भी देखना पड़ा कि सिक्किम को अब यहाँ पे भारत में विलय कराना ही होगा। भारत भी यही चाहता था क्योंकि ऊपर से चाइना का प्रेशर बढ़ रहा था, तो इसलिए भारत सरकार चाहती थी कि हम सिक्किम को जल्दी से जल्दी भारत संघ में विलय करवा लें। तो भारत ने एक संविधान में संशोधन किया 1974 में, 35वां संविधान संशोधन 1974, और इस संविधान संशोधन के तहत अनुच्छेद 2 में एक चेंज किया गया, अनुच्छेद टू ए यहाँ पे जोड़ा गया इस संविधान संशोधन के तहत, जिसमें क्या कहा गया, सिक्किम को भारत के सहराज्य का दर्जा दिया गया अनुच्छेद टू ए के तहत। सहराज्य मतलब एसोसिएटेड स्टेट होगा सिक्किम भारत का। 35वां संविधान संशोधन 1974 के तहत अनुच्छेद टू ए इस प्रकार यहाँ पे ये जोड़ा गया। साथ ही साथ अनुसूची 10 भी जोड़ी गई, जिसमें ये शर्तें रखी गई, इस बातों का उल्लेख किया गया कि किस प्रकार सिक्किम भारत का सहराज्य यानी एसोसिएटेड स्टेट बना है। अब देखो, अभी सिर्फ सहराज्य बना है, अभी पूर्ण रूप से राज्य नहीं बना है। और राज्य बनाना था तो वहाँ पे जनमत संग्रह कराना जरूरी था। जब वहाँ पे जनमत संग्रह कराया गया तो अधिकांशतः जनता ने क्या राय दी, क्या पक्ष दिया कि हम भारत में विलय करना चाहते हैं, हम लोकतंत्र, जो भारत का लोकतंत्र है उसमें शामिल होना चाहते हैं। तो इसीलिए अब 36वां संविधान संशोधन किया गया 1975। लेकिन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये संविधान संशोधन 1975 जो किया गया, ये क्यों किया गया, 35वां संविधान संशोधन 1974 को समाप्त करने के लिए, क्योंकि अभी जो सिक्किम है वो भारत का सह राज्य है, पूर्ण रूप से राज्य नहीं है। अगर यदि इसको राज्य बनाना है तो पहले उसके सहराज्य को, जो सिक्किम भारत का सहराज्य है, उस दर्जे को समाप्त करना होगा। तो 36वें संविधान संशोधन 1975 के तहत क्या किया गया, अनुच्छेद टू ए को समाप्त किया गया, अनुसूची 10 में जो शर्तें थी सहराज्य की उनको समाप्त किया गया और सिक्किम को बनाया गया भारत का 22वां राज्य। तो इस प्रकार से सिक्किम क्या बना, भारत का बना बाईसवां राज्य छत्तीसवां संविधान संशोधन 1975 के तहत। एक और चीज़ आपको यहाँ पे नोट करनी है, अभी इसको काफ़ी डिटेल्स में अभी आगे समझाऊंगा कि जो भारत, जो सिक्किम बना बाईसवां राज्य, वो उसके लिए संविधान में संशोधन नहीं किया गया, क्योंकि किसी भी राज्य को यदि हम क्या मिलाते हैं, भारतीय संघ में मिलाते हैं, तो उसमें उसको संविधान संशोधन नहीं माना जाता है तीन सौ अड़सठ के तहत, क्योंकि अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन इसमें यदि कोई संशोधन किया जाता है तो वो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संशोधन नहीं माना जाता है, वो सिर्फ एक सुधार माना जाता है। तो ये संशोधन क्यों किया गया? छत्तीसवां जो संविधान संशोधन है वो सिक्किम को राज्य बनाने के लिए नहीं किया गया, बल्कि पैंतीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर के तहत जो सहराज्य का दर्जा उसको दिया गया था उसको समाप्त करने के लिए ये किया गया छत्तीसवां संविधान संशोधन। और उसके बाद, इसके बाद सिक्किम क्या बना, भारत का बाईसवां राज्य बना। और एक चीज़ आपको नोट करनी है कि अनुच्छेद टू के तहत यदि संसद क्या करती है, किसी विदेशी राज्य को सम्मिलित करती है भारतीय संघ में, भारतीय राज्य क्षेत्र में, तो उसमें राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेना जरूरी है। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि क्या अनुच्छेद टू में जब किसी विदेशी राज्य को सम्मिलित किया जाता है भारतीय संघ में तो राष्ट्रपति की अनुमति जरूरी है या नहीं है, तो बिल्कुल पूर्व अनुमति ली जाती है राष्ट्रपति की। तो आपको अनुच्छेद टू अच्छे से यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब आता है यहाँ पे अनुच्छेद तीन। अब देखो अनुच्छेद तीन क्या कहता है कि संसद भारत के किसी भी राज्य का नाम, सीमा और क्षेत्र में परिवर्तन कर सकती है। यानी संसद को यह शक्ति प्राप्त देता है अनुच्छेद तीन कि भारतीय राज्य क्षेत्र में जो भी क्षेत्र सम्मिलित हैं, चाहे वो राज्य हों, चाहे वो आपके केंद्र शासित प्रदेश हों, चाहे वो अर्जित क्षेत्र हैं, संसद को यह शक्ति प्राप्त है कि वो इन राज्य क्षेत्रों की सीमा में परिवर्तन कर सकता है, उनके नाम में परिवर्तन कर सकता है या उनके क्षेत्र में परिवर्तन कर सकती है संसद। और इसके लिए भी संसद को क्या करना होगा, राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेना जरूरी होगा। अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन में यदि संसद कोई भी परिवर्तन करती है तो राष्ट्रपति की अनुमति जरूरी है, ये आपको नोट करना है। अब देखो यहाँ पे एग्जाम्पल से समझते हैं। छत्तीसगढ़ एक नवंबर 2000 को अलग हुआ, उत्तराखंड 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड का गठन हुआ। देखो इसको समझते हैं। उत्तराखंड पहले हिस्सा था किसका, उत्तर प्रदेश का, यानी पूरा उत्तर प्रदेश कैसा था पहले, ये था जब उत्तराखंड में भी इसमें सम्मिलित था। लेकिन संसद ने क्या किया गया, संसद ने क्या किया, यहाँ पे उत्तर प्रदेश की सीमा में बदलाव किया और सीमा में बदलाव किया और जिस सीमा में बदलाव किया उसका नाम में परिवर्तन किया। यानी इस उत्तर प्रदेश की जो ये सीमा थी इसको काट कर क्या कर दिया, ये कर दिया और इस क्षेत्र को एक अलग से नाम दे दिया उत्तराखंड। तो कुल मिला के संसद क्या कर सकती है, जो भारतीय संघ में जो सम्मिलित राज्य हैं, जो राज्य क्षेत्र हैं, उनके नाम, उनकी सीमा में परिवर्तन कर सकती है। तो इसी प्रकार से उत्तर प्रदेश से क्या अलग किया गया, उत्तराखंड को अलग किया गया। एक और चीज़ आपको नोट करनी है, माना सपोज संसद किसी स्टेट को यानी किसी राज्य क्षेत्र की सीमा में परिवर्तित करके एक नया स्टेट यानी नए राज्य का गठन करना चाहती है, तो संसद पहले क्या करेगी, राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेगी और राष्ट्रपति के पास उस राज्य से संबंधित, मतलब उस राज्य के विभाजन से संबंधित क्या करेगी, अध्यादेश को भेजेगी राष्ट्रपति के पास। राष्ट्रपति भी क्या करता है कि संबंधित राज्य, यानी जिस राज्य का क्या करना है, जिस राज्य से एक नए स्टेट का गठन करना है, उस राज्य के विधानमंडल के पास उस विधानमंडल का मत जानने के लिए उस अध्यादेश को भेजता है। लेकिन राष्ट्रपति एक ये बाध्य नहीं है कि चाहे वो विधानमंडल उस पक्ष में हो कि उसके राज्य का विभाजन करे, एक नए स्टेट का गठन किया जाए, चाहे वो उसके विपक्ष में हो। यानी अगर उस विधानमंडल का मत जो भी है, चाहे वो हाँ में आए चाहे ना में आए, राष्ट्रपति इसके लिए बाध्य नहीं है। राष्ट्रपति भी फिर भी मंजूरी दे देता है संसद को कि तुम उस राज्य का क्या कर सकते हो, विभाजित करके उस राज्य को उस राज्य की सीमा में परिवर्तित करके एक नए स्टेट का गठन कर सकते हैं। लेकिन एग्जाम में आ सकता है कि क्या राष्ट्रपति संबंधित राज्य के विधानमंडल में अध्यादेश को भेजता है उसकी अनुमति जानने के लिए, उसकी, उसके मत को जानने के लिए, तो बिल्कुल भेज सकता है, लेकिन उसकी अनुमति पर वो बाध्य नहीं है राष्ट्रपति। डिसीजन राष्ट्रपति अपनी मर्जी के अनुसार लेगा और अगर विधानमंडल ने अध्यादेश को पारित करने के लिए मना भी कर दिया तो फिर भी राष्ट्रपति को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, राष्ट्रपति इसके लिए बाध्य नहीं है। जो उसका मत हो विधानमंडल का, उसको मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्य नहीं है। तो इस प्रकार का एक केस हुआ था, कहाँ, तेलंगाना जब अलग हुआ था आंध्र प्रदेश से 2 जून 2014 को। राष्ट्रपति ने आंध्र प्रदेश के विधानमंडल के पास क्या भेजा, अध्यादेश भेजा कि हम तेलंगाना को आंध्र प्रदेश से अलग कर रहे हैं, एक तेलंगाना के रूप में एक नए स्टेट का क्या कर रहे हैं, गठन करना चाहती है संसद। आंध्र प्रदेश ने मना कर दिया, विधानमंडल ने, आंध्र प्रदेश के विधानमंडल ने कि हमें आंध्र प्रदेश को, मतलब हम आंध्र प्रदेश से एक अलग स्टेट तेलंगाना नहीं बनाना चाहते हैं। लेकिन राष्ट्रपति ने फिर भी मंजूरी दे दी, क्योंकि राष्ट्रपति बाध्य नहीं है, चाहे विधानमंडल का कोई भी मत आए, राष्ट्रपति फिर भी मंजूरी उसको देनी होती है, वो बाध्य नहीं है विधानमंडल के मत को मानने के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको नोट करना है। तो अनुच्छेद 3 आप समझ गए होंगे। अनुच्छेद 2 क्या था? अनुच्छेद 2 था कि संसद नए राज्यों का गठन कर सकता है, नए राज्यों को भारत में प्रवेश कर सकता है, लेकिन किन नए राज्यों को, जो विदेशी हैं, विदेशी राज्य हैं, ठीक है, जो भारतीय राज्य क्षेत्र में अभी सम्मिलित नहीं है। लेकिन अनुच्छेद 3 बिल्कुल उसके विपरीत है। विपरीत कैसा है कि संसद क्या कर सकता है, जो भारतीय संघ राज्य क्षेत्र में क्या है, सम्मिलित राज्य हैं, चाहे आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं, चाहे वो आपके वो स्टेट हैं, चाहे वो अर्जित क्षेत्र हैं, उनके नाम, उनकी सीमा और उनके क्षेत्र में परिवर्तन कर सकता है। अनुच्छेद 2 था बाहर के लिए, बाहरी राज्य क्षेत्रों के लिए। अनुच्छेद 3 है अंदर के राज्य क्षेत्रों के लिए। आगे बढ़ते हैं अनुच्छेद 4 की ओर। अनुच्छेद 4 कहता है कि नए राज्यों का प्रवेश या गठन जो हम अनुच्छेद 2 के तहत करते हैं। अनुच्छेद 2 के तहत क्या करते हैं, नए राज्यों का प्रवेश करते हैं, विदेशी राज्यों का प्रवेश करते हैं या उनका गठन करते हैं।
वह राज्यों की सीमा क्षेत्र नाम में परिवर्तन, यानी राज्यों की सीमा क्षेत्र और नाम में परिवर्तन, जो कि अनुच्छेद तीन में जिसका उल्लेख मिलता है। अनुच्छेद तीन में यही तो कहता है कि राज्यों की जो भारतीय राज्य क्षेत्र में पहले से ही राज्य सम्मिलित हैं उनकी सीमा में हम परिवर्तन कर सकते हैं, उनके क्षेत्र में, उनके नाम में परिवर्तन कर सकते हैं। यानी अनुच्छेद तीन और अनुच्छेद दो को संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संशोधन नहीं माना जाएगा। इसका मतलब यदि आप समझे नहीं हैं तो अभी डिटेल्स में आपको समझाता हूँ। अनुच्छेद फोर क्या कहता है कि अनुच्छेद दो में और अनुच्छेद तीन में हम जो भी परिवर्तन करते हैं, जो भी संशोधन करते हैं, उसको अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संशोधन नहीं माना जाता है। इसके लिए पहले आपको अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ क्या है ये पता होना चाहिए। देखो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ क्या है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संसद को यह शक्ति प्रदान करता है कि वो संविधान में संशोधन कर सकता है। यानी संविधान में जो भी संशोधन होता है वो किसके तहत होता है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत। लेकिन यदि हमें अनुच्छेद दो में और अनुच्छेद तीन में परिवर्तन करना है, कोई भी हमें चेंज करना है अनुच्छेद दो में, यानी हमें किसी विदेशी राज्य को भारत में मिलाना है, अनुच्छेद तीन में यानी हमें किसी भारत के राज्य क्षेत्र की सीमा में, नाम में या क्षेत्र में परिवर्तन करना है, तो ये जो परिवर्तन होंगे ये अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत नहीं किए जाएंगे। अब आपके मन में सवाल होना चाहिए कि ये परिवर्तन किसके तहत किए जाते हैं, तो इसके लिए आपको समझना होगा कि संविधान में संशोधन की प्रक्रिया कितने प्रकार प्रकार की है। तो ये है संविधान में संशोधन की प्रक्रिया। तीन प्रकार से हम संविधान में क्या कर सकते हैं, संशोधन कर सकते हैं। एक होता है साधारण बहुमत से, एक होता है विशेष बहुमत से, और एक होता है विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों की अनुमति से। तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत जितने भी संविधान में संशोधन किए जाते हैं वो किए जाते हैं इन दो के माध्यम से, यानी या तो विशेष बहुमत लाना पड़ता है या तो विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों की अनुमति होना जरूरी है। इन्हीं दो के तहत तीन सौ अड़सठ के तहत क्या किए जाते हैं, संशोधन किए जाते हैं। और एक अन्य जो संशोधन है वो है साधारण बहुमत। साधारण बहुमत इसके तहत क्या किया जाता है, जो अनुच्छेद टू और अनुच्छेद तीन में जो भी परिवर्तन किए जाएंगे वो साधारण बहुमत के माध्यम से किए जाएंगे, उनको अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के बाहर रखा गया है। पहले आपको ये समझना होगा कि साधारण बहुमत क्या है, विशेष बहुमत क्या है और विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों की अनुमति, इन तीनों में अंतर क्या है। देखो साधारण बहुमत क्या होता है, माना सपोज सदन में कितने सदस्य हैं, दो सौ सदस्य अभी वर्तमान में उपस्थित हैं और हमें कोई विधेयक क्या करना है, सदन में पारित कराना है, और हमें कितने वोट मिल गए, हमें कितने, हमारी तरफ कितने सदस्य अभी शामिल हैं, वो हैं पचास परसेंट प्लस वन सदस्य, यानी दो सौ का पचास परसेंट प्लस वन कितना हुआ, एक सौ एक सदस्य।
तो इसे कहते हैं साधारण बहुमत, यानी 200 में से हमारे पक्ष में कितने हैं, 101 सदस्य हैं। यानी यदि हमारा जो विधेयक है या अध्यादेश है वो 50% प्लस एक सदस्य हमारी तरफ, हमारी ओर है, उस अध्यादेश के पक्ष में है, तो वो अध्यादेश आसानी से क्या हो जाएगा, पारित हो जाएगा। इसे कहते हैं साधारण बहुमत से पारित अध्यादेश। अब देखो साधारण अध्यादेश जो साधारण बहुमत होता है उससे हम क्या-क्या परिवर्तन कर सकते हैं, क्या-क्या संशोधन कर सकते हैं संविधान में। तो एक तो हम जो अनुच्छेद हमारा 2 है और अनुच्छेद 3 है। अनुच्छेद 2 क्या कहता है कि किसी विदेशी राज्य को भारत, भारतीय राज्य क्षेत्र में सम्मिलित करना, तो इसके लिए सीधे साधारण बहुमत लाता है संसद, किसमें, सदन में, चाहे वो आपका उच्च सदन हो चाहे वो निम्न सदन हो, तो वहाँ पे साधारण बहुमत के माध्यम से ही, यानी अगर हमें 50% प्लस 1 जितने उस सदन में मौजूद सदस्य हैं इतने हमें क्या मिल गए, अगर वोट मिल गए उस अध्यादेश को पारित करने के लिए, उस विधेयक को पारित करने के लिए, तो साधारण बहुमत से वो अध्यादेश आसानी से पारित हो जाएगा। और हम अनुच्छेद 2 के तहत क्या कर सकते हैं, किसी भी विदेशी राज्य को भारत में सम्मिलित कर सकते हैं। उसके बाद अनुच्छेद 3, ये भी साधारण बहुमत से हम अनुच्छेद 3 में क्या कर सकते हैं, संशोधन कर सकते हैं। किसी भी राज्य का हम गठन कर सकते हैं, किसी भी नए राज्य का हम गठन कर सकते हैं। भारतीय राज्य क्षेत्र में जो पहले से राज्य हैं उनका विभाजन करके हम किसी भी नए राज्य का गठन कर सकते हैं, उनकी सीमा में उनके नाम में परिवर्तन कर सकते हैं साधारण बहुमत के माध्यम से। कितने का बहुमत चाहिए, 50% प्लस 1, यानी आधा प्लस 1 बहुमत चाहिए जितने उस समय वर्तमान में क्या है, सदन में बैठे सदस्य हैं। तीसरा हम किसमें परिवर्तन कर सकते हैं, अनुसूची 1 और अनुसूची 4। देखो अनुसूची 1 क्या है, अनुसूची 1 में है राज्यों के नाम, राज्य क्षेत्रों के नाम। तो यदि हमें कोई नया राज्य बनाना है, नए राज्य का गठन करना है, तो उसका नाम हमें किसमें डाला, डालना होगा, अनुसूची 1 में डालना होगा। और अनुसूची 4 क्या कहती है कि जो राज्य हैं और जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनका राज्यसभा में प्रतिनिधित्व। तो सपोज हमें कोई नया राज्य बनाना है तो उसका राज्यसभा में प्रतिनिधित्व भी उसको देना होगा, तो यानी अनुसूची 4 में भी साधारण बहुमत के माध्यम से परिवर्तन करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आता है राज्यों की सीमा हो गया, नाम परिवर्तन हो गया, ये सारी चीज़ हम किसमें कर सकते हैं, साधारण बहुमत के माध्यम से कर सकते हैं। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है यहाँ पे साधारण बहुमत में, साधारण बहुमत के माध्यम से यदि हमें कोई भी संशोधन करना होता है तो उसके लिए राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेना जरूरी है। तो इसीलिए अनुच्छेद 2 और अनुच्छेद 3 में, अनुच्छेद 2 और अनुच्छेद 3 के तहत जो भी संशोधन है, जो भी परिवर्तन किए जाते हैं, संसद कुछ भी करती है अनुच्छेद 2 और अनुच्छेद 3 के तहत, तो उसके लिए वो पहले राष्ट्रपति की क्या लेती है, पूर्व अनुमति लेना उसको जरूरी होता है। ये आपको यहाँ पे नोट करना है। और, और इससे साधारण बहुमत से जितने भी संशोधन किए जाते हैं उनको अनुच्छेद 368 के बाहर रखा गया है, यानी उन संशोधनों को 368 के तहत किए गए संशोधनों में नहीं गिना जाएगा। अब देखो विशेष बहुमत क्या है, तो विशेष बहुमत जैसे सपोज सदन में जितने भी अभी सदस्य उपस्थित हैं उन सदस्यों का टू बाई थ्री यानी दो तिहाई बहुमत होना जरूरी है किसी भी अध्यादेश को पारित कराने के लिए। अब देखो विशेष बहुमत कहाँ पे लाया जाता है? जब हमें कोई भी तीन सौ अड़सठ के तहत जितने भी संशोधन करने होते हैं, अधिकांशतः जो संशोधन किए जाते हैं अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत वो विशेष बहुमत के द्वारा ही किए जाते हैं। जैसे मूल अधिकार में यदि कोई संशोधन करना है या राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में कोई संशोधन करना होता है तो उसको हम कदापि साधारण बहुमत से संशोधन नहीं कर सकते हैं, बल्कि उसके लिए क्या करना होगा, विशेष बहुमत हमारे पास होना चाहिए। और विशेष बहुमत यानी दो बाई थ्री, दो तिहाई सदस्य जो सदन में उपस्थित हैं, दो तिहाई सदस्य हमारे पक्ष में मौजूद होने चाहिए, तभी हम जाके विशेष बहुमत के माध्यम से मूल अधिकार हो गए या नीति निर्देशक तत्व हो गए, इनमें हम संशोधन कर सकते हैं। और इन संशोधनों को किसके तहत माना जाएगा, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत, क्योंकि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संसद को ये शक्ति प्रदान करता है कि वो संविधान में संशोधन कर सकता है। तीसरा आता है यहाँ पे विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों की अनुमति। तो विशेष बहुमत तो यही हो गया। पहले प्रोसेस क्या है, पहली प्रोसेस यही है दो बाई थ्री यानी जो आपका दो तिहाई बहुमत है वो आपके पास होना चाहिए सदन में। और दूसरा फिर क्या होना चाहिए, आधे राज्य हैं जो, आधे राज्यों की अनुमति। लेकिन आधे राज्यों की अनुमति, आधे राज्यों का जो विधानमंडल होता है वहां से वो अध्यादेश साधारण बहुमत से ही पारित होना चाहिए। तो अब देखो इस प्रकार के विधेयक क्या होते हैं जो अध्यादेश लाए जाते हैं, कई बार ये जो सदन होते हैं हमारे, जो लोकसभा और राज्यसभा, यहाँ से तो आसानी से पारित हो जाते हैं किसी भी सरकार के, लेकिन अगर आधे राज्यों में संबंधित जो केंद्र में जो सरकार है उसके आधे राज्यों में क्या है, सरकार नहीं है, तो यहाँ पे वो जैसे कैसे क्या नहीं हो जा, क्या नहीं हो पाते, पारित नहीं हो पाते हैं। क्योंकि यदि आधे राज्यों से कम में सरकार है तो आधे राज्यों में कैसे पारित होगा, क्योंकि अगर वहाँ पे दूसरी सरकार है। तो कुल मिला के आप समझ गए होंगे कि विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों की अनुमति क्या है। और यहाँ पे जो आधे राज्यों की अनुमति ली जाती है वो साधारण बहुमत के माध्यम से ही वहाँ के विधानमंडलों में वो अध्यादेश पारित किया जाता है। और जबकि विशेष बहुमत में क्या होता है कि सदन में जो आपके लोकसभा और राज्यसभा है, यहाँ पे दो बाई थ्री, दो तिहाई बहुमत यहाँ पे होना जरूरी है। अब देखो विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों की अनुमति के माध्यम से, यानी इस बहुमत के माध्यम से हम किन किन संविधान संशोधनों को कर सकते हैं। जैसे राष्ट्रपति का निर्वाचन, उस प्रोसेस को अगर हमें संशोधन करना होता है तो इसके माध्यम से करेंगे। उसके बाद न्यायपालिका में परिवर्तन करना होता है। न्यायपालिका क्या होती है, केंद्र में भी होती है, मतलब सर्वोच्च न्यायालय होता है, राज्यों में क्या होता है, उच्च न्यायालय होता है। तो न्यायपालिका में परिवर्तन करना होता है कुछ, तो इससे इसके माध्यम से करना होगा, इस संशोधन की प्रक्रिया के माध्यम से। और केंद्र और राज्यों के बीच जो शक्ति बंटवारा है उसमें परिवर्तन करना होगा, तो वो भी इस संशोधन की प्रक्रिया से किया जाएगा। तो ये दोनों संशोधन की जो प्रक्रिया है वो किसके अंतर्गत आती है, उस, उसको किस में रखा जाता है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संशोधन माना जाता है, जबकि साधारण बहुमत को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संशोधन नहीं माना जाता है। अब यहाँ पे थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं। मैंने आपको अभी बताया कि साधारण बहुमत में हम किसको रखते हैं, अनुच्छेद 2 और अनुच्छेद 3 के तहत जो भी परिवर्तन किए जाते हैं वो साधारण बहुमत के माध्यम से किए जाते हैं, उनको अनुच्छेद 368 के तहत नहीं रखा जाता। लेकिन साधारण बहुमत में जो भी संशोधन होते हैं उनको संशोधन माना ही नहीं जाता है, उनको सुधार माना जाता है। तो फिर ये संशोधन क्यों किया गया यहाँ पे, ये आपके मन में सवाल होना चाहिए कि जब सिक्किम को मिलाया गया तो पहले 35वां संविधान संशोधन किया गया, फिर 36वां संविधान संशोधन किया गया, तो ऐसे किस प्रकार किया गया, जबकि इसको तो संशोधन माना ही नहीं जाना चाहिए, क्योंकि यह साधारण बहुमत के माध्यम से किसी भी हम विदेशी राज्य को या जो भारतीय संघ राज्य क्षेत्र के बाहर के जो राज्य हैं उनको हम शामिल कर सकते हैं अनुच्छेद 2 के तहत साधारण बहुमत से, उसको संविधान संशोधन नहीं माना जाता है अनुच्छेद फोर के, फोर के अनुसार। यही तो कहता है अनुच्छेद 4। लेकिन देखो ये जो 35वां संविधान संशोधन है इसने क्या किया, इसने एक नई कैटेगरी बनाई, इसने सहराज्य, सिक्किम को क्या बनाया, भारत का सहराज्य बनाया। और सहराज्य का उल्लेख आपको यहाँ मिलता ही नहीं है। यहाँ पे क्या है, स्टेट है, यूटी और अर्जित क्षेत्र है। यदि इसको स्टेट बनाया जाता या सीधे यूटी बनाया जाता या सीधे अर्जित क्षेत्र बनाया जाता तो फिर उसको सीधे मतलब उसमें कोई संशोधन करने की आवश्यकता ही नहीं थी। उसको हमने क्या बनाया, एक सहराज्य बनाया। तो इसीलिए हमने क्या किया, 35वां संविधान संशोधन किया। अब हमने सहराज्य बनाया, अब हमें उसको स्टेट बनाना था। अब स्टेट बनाने के लिए जो हमने वो सहराज्य बनाया उसको पहले ख़त्म करना था, तो इसीलिए हमने किया 36वां संविधान संशोधन। और 36वां संविधान संशोधन के तहत सिक्किम को जो सहराज्य बनाया गया था उसको समाप्त किया और अब उसको क्या बनाया, 22वां राज्य। तो राज्य बनाने के लिए संविधान में संशोधन नहीं किया गया, बल्कि पहला संशोधन जो 35वां संविधान संशोधन किया गया वो सहराज्य बनाने के लिए, जबकि सहराज्य को समाप्त करने के लिए किया गया 36वां संविधान संशोधन। अब आपको समझ में आ गया होगा कि सिक्किम के मामले में आपको संविधान में संशोधन देखने को क्यों मिलता है। बाकी जो भी जैसे हमने उत्तराखंड राज्य का जो गठन हुआ या तेलंगाना का गठन जो हुआ, इसमें किसी भी प्रकार के संविधान के संशोधन की जरूरत नहीं पड़ी। आपने देखा होगा किसी भी प्रकार का संविधान में संशोधन नहीं किया गया। तो अनुच्छेद 2 और अनुच्छेद 3 में जो भी परिवर्तन किए जाते हैं उनको 368 के तहत संशोधन में नहीं रखा जाता है, ये आपको नोट करना होगा। एक और चीज़ है अनुच्छेद 3 में आती है कि हमने, हम क्या कर सकते हैं कि किसी भी राज्य क्षेत्र की सीमा और वहाँ के नाम में परिवर्तन कर सकते हैं। लेकिन ये मामला आया बेरुबारी संघ 1960 में। मैंने आपको कल इसके बारे में डिटेल्स बताया था। बेरुबारी यहाँ पे था। अब यहाँ पे क्या हुआ, इस, ये भारत के अंतर्गत आता था, लेकिन ये मुस्लिम बहुल क्षेत्र था और पाकिस्तान ने ये मुद्दा उठाया कि भारत ने इस पे अवैध कब्जा जमा रखा है, ये हमारा क्षेत्र है। तो एक नून समझौता हुआ तत्कालीन जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री थे और तत्कालीन भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के बीच जवाहर नून समझौता, जिसके तहत बेरुबारी क्षेत्र को बांटा गया, कुछ हिस्सा दिया गया भारत को, कुछ हिस्सा दिया गया पाकिस्तान को। लेकिन ये सरकार ने ये सोचा कि हम इसको अनुच्छेद तीन, तीन के तहत इस बेरुबारी क्षेत्र की सीमा में परिवर्तन कर देंगे और कुछ हिस्सा देंगे भारत को, कुछ हिस्सा रह जाएगा भारत के पास और कुछ हिस्सा देंगे पाकिस्तान को अनुच्छेद तीन के तहत। लेकिन अनुच्छेद तीन के तहत सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कहा कि यह संभव ही नहीं है, क्योंकि अनुच्छेद तीन के तहत आप क्या कर सकते हैं, सिर्फ भारत के अंतर्गत, भारत के अंदर जो राज्य क्षेत्र हैं, जो स्टेट हो गया, केंद्र शासित प्रदेश हैं, इनके नाम और क्षेत्र में परिवर्तन कर सकते हैं, लेकिन इसको आप किसी भी विदेशी राज्य या विदेशी देश को या बाहरी देश को नहीं दे सकते हैं, नहीं सौंप सकते हैं किसी भी भारत के अंतर्गत जो संघ क्षेत्र में जो क्षेत्र सम्मिलित हैं। अब यहाँ पे दिक्कत हो गई कि इसको, इस संधि को कैसे पूरा किया जाए, इस मामले को कैसे सुलझाया जाए। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, अ, सरकार को ये निर्देश दिया कि संसद को अधिकार प्राप्त है कि वो तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान में संशोधन कर सकती है। इसीलिए क्या किया सरकार ने, संविधान में एक संशोधन किया और बेरुबारी संघ के मामले का निपटारा किया। इसके बारे में पिछली वीडियो में मैंने आपको काफ़ी डिटेल्स में समझा रखा है। तो सरकार ने इसके लिए कौन सा संविधान संशोधन किया, नौवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ साठ में, और इसके तहत बेरुबारी संघ क्षेत्र के कुछ क्षेत्र को किसको दे दिया गया, पाकिस्तान को दे दिया गया। तो यहाँ पे एक और चीज़ समझने लायक ये है कि यदि आप किसी भी विदेशी राज्य को विदेशी राज्य को भारत में सम्मिलित करते हैं तो उसे संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा। लेकिन यदि आप भारतीय क्षेत्र को किसी विदेशी या किसी अन्य देश को देते हैं एक संधि के तहत या एक समझौते के तहत, तो उसके लिए आपको संविधान में संशोधन करना होगा तीन सौ अड़सठ के तहत। लेने के लिए आपको संविधान में संशोधन करने की जरूरत नहीं है, आप साधारण बहुमत के माध्यम से ही उस क्षेत्र को सम्मिलित कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हमने यहाँ पे काफ़ी डिटेल्स में यहाँ पे संघ और उसका राज्य क्षेत्र यानी भाग वन के बारे में चर्चा की। उम्मीद करते हैं आपको ये काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा। और इसका जो नेक्स्ट वीडियो में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे राज्य पुनर्गठन आयोग के बारे में, किस प्रकार से इंडिया में यानी भारत में भाषा के आधार पर नए नए राज्यों का गठन किया गया। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।